हेलो बच्चों, तो आज का हमारा टॉपिक है how to solve pair of linear equation in two variable by graphical method. आज के इस लेसन में हम graphical method को सॉल्व करना सीखेंगे। तो इस वीडियो को आप पूरा देखिए ताकि आपको यह मेथड बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए। तो चलिए फिर देरी किस बात की है, स्टार्ट करते हैं आज का यह लेसन। तो बच्चों, graphical method को सॉल्व करने के लिए आपकी ncert बुक की एक्सरसाइज से हमने एक सम लिया है, जहां हमें बोला जा रहा है solve pair of linear equation, और हमको उसने दो लीनियर इक्वेशन दी हुई हैं। तो इनको हम कैसे सॉल्व करेंगे, तो आइए समझते हैं। तो पहले मैं आपको थोड़ा सा इसकी अप्रोच बताऊं। तो अप्रोच ये है बेटा जी, हमारे पास जो दो लीनियर इक्वेशन होंगी उन दोनों को हम L1 and L2 line से रिप्रेजेंट करेंगे, क्लियर। फिर हम L1 line को सॉल्व करेंगे। सॉल्व करने के बेस पर हम एक छोटी सी टेबल को ड्रॉ करेंगे, जो टेबल हमें बताएगी कि वेदर x and y, जहां पर x की वैल्यू क्या है और y की वैल्यू क्या है। देन हम सेम तरीके से L2 सेकेंड लाइन को सॉल्व करेंगे और एक छोटी सी टेबल बनाएंगे। उस टेबल से हमें पता चलेगा x की किन किन वैल्यू पर y की कौन कौन सी वैल्यू आ रही है, क्लियर है। फिर उसके बाद हम इन दोनों को एक कार्टेशियन प्लेन बनाकर ग्राफ रिप्रेजेंट करेंगे। आई होप आपको ये क्लियर हो गया। पहला आपको ये याद रखना है इस अप्रोच में, हमेशा हम थ्री पॉइंट पर वैल्यू निकालेंगे। हमेशा कितने पॉइंट पर वैल्यू निकालेंगे? थ्री पॉइंट पर वैल्यू निकालेंगे। एटलीस्ट थ्री पॉइंट होने चाहिए, क्योंकि स्ट्रेट लाइन तभी पॉसिबल है जब हमारे पास कम से कम एटलीस्ट थ्री पॉइंट्स होने चाहिए, ठीक है। दूसरा अप्रोच हमारी ये होगी, हम x और y की जो वैल्यू रख रहे हैं वो बहुत बड़ी वैल्यू नहीं होनी है बेटा, नॉर्मल वैल्यू, छोटी वैल्यू लेके चलना है हमें, ताकि हमारा ग्राफ बहुत ही बड़ा ना बने। साथ ही साथ ऐसे वैल्यू को चूज करेंगे हम रखने के लिए इक्वेशन में जिन वैल्यू पर हमें एकदम छोटी वैल्यू मिले, मतलब बहुत बड़ी वैल्यू ना मिले। दूसरा, कोई पॉइंट वाली वैल्यू भी हमें ना मिले, ताकि हम ग्राफ को इजीली प्लॉट कर सकें। तो इतने आपको इंस्ट्रक्शन क्लियर है इस मेथड के। अब कैसे आपको सॉल्व करना चाहिए है तो आप इसको समझिए। अब तो हमने क्या देखा, हम दो लाइन में से दोनों को L1 L2 से रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। तो हम ऐसा करते हैं, पहली लाइन हमने ले ली, इसको L1, तो हमने लिखा let L one this equation two x plus y minus six equals to zero, clear है? क्या मैं इसको थोड़ा सा रीअरेंज कर सकता हूँ? क्या मैं इसको y इक्वल्स टू सिक्स इस साइड आके प्लस हो जाएगा, टू एक्स इस साइड आके माइनस टू एक्स के फॉर्म में हो जाएगा। तो हमने इस इक्वेशन को थोड़ा रीअरेंज किया। अब हम इस इक्वेशन में x की वैल्यू को रखेंगे और y की वैल्यू को फाइंड आउट करेंगे। क्लियर? चलिए थ्री वैल्यूज क्या क्या रखना चाहते हैं आप, कुछ भी रख सकते हैं, एनी रियल नंबर, ठीक है। तो पहली वैल्यू हमने रखी put x equals to zero रख सकता हूँ क्या? चलो ज़ीरो रख के देख लो, x की वैल्यू ज़ीरो है, then y equals to six minus two in bracket zero. तो हम कह सकते हैं यहाँ पर y की वैल्यू टू ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, सिक्स माइनस ज़ीरो क्या हो जाएगा सिक्स। तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी सिक्स हमारे पास। देन अगली वैल्यू पुट करिए, पुट x इक्वल्स टू क्या रखना चाहेंगे, कुछ भी रख सकते हैं पॉजिटिव नेगेटिव। तो मैं चलो वन रख के देख लेता हूँ। तो y equals to six minus two in bracket one, two one ज़ा टू, सिक्स माइनस टू कितना हो जाएगा फोर, तो y इक्वल्स टू क्या आ जाएगा फोर। क्लियर? तीसरी वैल्यू क्या रखना चाहते हैं, कुछ भी रख सकते हैं आप जो आपको पसंद हो, एनी रियल नंबर। टू रख के देख लेते हैं, two y equals to six minus two in bracket two, two two ज़ा फोर, टू टू ज़ा फोर, सिक्स माइनस फोर क्या हो जाएगा टू, तो y इक्वल्स टू क्या आ जाएगा टू। तो हमने देखा तीन वैल्यू x पर तीन वैल्यू y की हमने फाइंड की हैं। अब इसके बेस पे हम छोटी सी क्या बना लेते हैं टेबल। टेबल बनाना कंपलसरी है बेटा जी, ताकि आपको पता चले कि हमने किस पॉइंट पर किस वैल्यू को निकाला है। x की वैल्यू ज़ीरो थी तो y कितना है हमारे पास सिक्स, x की वैल्यू वन जब रखी हमने तो y कितना है हमारे पास फोर, और x की वैल्यू जब हमने टू रखी तो y हमारे पास कितना आया टू। क्लियर? अब सेम अप्रोच से हम एल टू लाइन मतलब सेकेंड इक्वेशन को भी सॉल्व करेंगे। चलिए, तो सेकेंड इक्वेशन को मैं क्या नाम ले लूँ एल टू, तो मैंने ले लिया लेट एल टू। क्या इक्वेशन है बेटा जी, four x minus two y minus four equals to zero. इसको भी हम क्या करेंगे, थोड़ा सा रीअरेंज करेंगे। तो हम ये देख सक पा रहे हैं यहाँ पर कि सभी नंबर्स यहाँ पर टू से डिविजिबल हैं, तो टू से हम डिवाइड करके इसको थोड़ा सा स्मॉल फॉर्म में ले आते हैं। टू से डिवाइड करने पर ये टू एक्स हो जाएगा, टू से डिवाइड करने पर ये क्या हो जाएगा वाई, टू से डिवाइड करने पर क्या बचेगा minus two equals to zero, yes और नो, है ना। अब एक काम करिए, y को इस साइड ले आइए, तो माइनस से क्या हो जाएगा प्लस, तो y इक्वल्स टू क्या हो जाएगा टू एक्स माइनस टू। ये हमारे पास एक रीअरेंज फॉर्म में लीनियर इक्वेशन आ चुकी है। क्लियर है बच्चों? चलो अब हम क्या करेंगे, फिर से वही तीन वैल्यू को पुट करेंगे, उसके बेस पे तीन वैल्यू को फाइंड आउट करेंगे। और कौन सी वैल्यू रखेंगे हम, any real number. Put x equals to क्या पुट करना चाहेंगे, वन पुट करके देख लूँ क्या, चलो वन पुट कर लेता हूँ। तो y equals to two in bracket one minus two, y equals to two one ज़ा टू माइनस टू कितना, ज़ीरो। क्लियर? देन और सोचिए क्या रख सकता हूँ, टू रख के देखूँ क्या, x equals to two, y equals to two in bracket two minus two, तो y कितना आएगा बेटा, टू टू ज़ा फोर माइनस टू कितना, टू आ जाएगा। क्लियर? देन एक और वैल्यू सोचिए आप, क्या रखूं क्या रखूं क्या रखूं, माइनस वन रखूं क्या, माइनस टू रखूं, चलो माइनस टू रख के देख लेता हूँ। Minus two equals to y equals to two in bracket minus two minus two, then y equals to two two ज़ा फोर पर minus four, minus four minus two कितना हो जाएगा, माइनस सिक्स, तो y इक्वल्स टू कितना आ जाएगा, माइनस सिक्स। अब हम क्या करेंगे, इसके लिए भी टेबल बना लेते हैं। आ, एक काम करता हूँ, इसकी टेबल में यहाँ पाँच सौ बना लेता हूँ, है ना, क्योंकि ग्राफ बनाना है ना तो मुझको थोड़ा सा बोर्ड अपना क्लियर करना पड़ेगा। आ, क्या करूँ, यहाँ बना लेता हूँ, चलो देखो यहाँ बना लेता हूँ मैं एक छोटी सी टेबल इसके लिए। तो हमने बेटा क्या देखा, एक्स और वाई की वैल्यू क्या क्या आई है, एक्स एंड वाई। एक्स के लिए हमने क्या पुट की, वन, तो वाई हमारे पास कितना आया बेटा, ज़ीरो। एक्स की वैल्यू क्या पुट की जब हमने टू, तो वाई की वैल्यू कितनी आई है हमारे पास, टू। जब हमने एक्स की वैल्यू क्या पुट की है, माइनस टू, तो वाई की वैल्यू हमारे पास कितनी आ चुकी है, माइनस सिक्स। क्लियर है बच्चों? चलो ये दो टेबल बन चुकी हैं, इतना काम हमारा हो गया। मैंने ये टेबल इसके नीचे बनानी थी, पर मैंने यहाँ पे इसलिए बनाई है ताकि अब मैं ये वाला पोर्शन रफ करूँगा, इरेज करूँगा और देन आपको इस प्लेस पर एक कार्टेशियन प्लेन बनाएंगे जहाँ पर हम ग्राफ को रिप्रेजेंट करेंगे। क्लियर है? आप चाहें तो इसको वीडियो को पॉज करके नोट कर सकते हैं। मैं रफ करके इस पोर्शन को क्लियर करता हूँ, ठीक है। चलो ग्राफ बनाने के लिए आपने नाइन्थ में थोड़ा सा बेसिक ले लिया है, ठीक है बच्चों। चलो तो ग्राफ में क्या होना चाहिए, एक हॉरिजॉन्टल लाइन जिसको हम एक्स एक्सिस से रिप्रेजेंट करेंगे, एक कौन सी होगी वर्टिकल लाइन जिसको हम क्या रिप्रेजेंट करेंगे, वाई एक्सिस। बट उसके पहले थोड़ा सा स्टडी करना, आपको ये सीखना है एक्स की एंड वाई की मैक्सिमम वैल्यू को देखना है, उस बेस पे हम ग्राफ को प्लॉट करेंगे। तो आप दोनों टेबल में देखेंगे तो एक्स की मैक्सिमम वैल्यू और माइनस टू मिनिमम जा रही है। क्लियर? वैसे ही y की मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू देखो, y की मैक्सिमम वैल्यू सिक्स और यहाँ पे कौन सी जा रही है माइनस सिक्स। इट मीन्स हमको y को थोड़ा सा पॉजिटिव और नेगेटिव डायरेक्शन में प्लॉट करना है, पर x को बहुत बड़ा प्लॉट नहीं करना है। ये हो गया intersecting point, origin point, one two three four five, ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस, ठीक है। यहाँ ले लेते हैं minus one, minus two, minus three, ये क्या हो जाएगा नेगेटिव एक्स एक्सिस। ऊपर ले लेते हैं positive one two three four five six then seven, ये हो गया हमारे पास पॉजिटिव वाई एक्सिस। नेगेटिव के लिए minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six and then minus seven. Clear बच्चों, ये कौन सा पॉइंट हो गया माइनस सेवन का, ये हो गई नेगेटिव वाई एक्सिस। क्लियर है? चलिए अब हम इस कार्टेशियन प्लेन पर अपने लाइन को रिप्रेजेंट करते हैं। तो पहले कौन सी लाइन थी हमारे पास, एल वन। चलिए तो एल वन लाइन को देखिए, एल वन लाइन क्या है हमारे पास, एक्स की वैल्यू कितनी है जीरो, तो वाई की वैल्यू कितनी है प्लस सिक्स, पॉजिटिव सिक्स मतलब ये वाला पॉइंट। क्लियर? देन एक्स की वैल्यू वन हमारे पास और वाई की वैल्यू कितनी है plus four, plus four plus four मतलब ये वाला पॉइंट मिलेगा। क्लियर बच्चों? चलिए देन एक्स की वैल्यू टू पे वाई की वैल्यू टू है, एक्स की वैल्यू टू वाई की वैल्यू टू, मतलब यहाँ कहीं पे हमको पॉइंट मिलने वाला है। क्लियर है? चलो इनको ड्रॉ करके हम क्या बनाएंगे, एक स्ट्रेट लाइन बनाएंगे। तो मैं तो फ्री हैंड बना रहा हूं, पर आप प्रॉपर पेंसिल स्केल का यूज करेंगे। तो ये हो गई हमारे पास line L one. Clear? L one की इक्वेशन लिख दीजिए, क्या इक्वेशन थी हमारे पास, two x plus y minus six equals to zero. चलिए अब हम कौन सी बनाएंगे, इक्वेशन नंबर टू को। इक्वेशन टू की क्या टेबल है, वन एक्स की वैल्यू वाई की वैल्यू जीरो, एक्स की वैल्यू वन वाई की वैल्यू जीरो, मतलब कहाँ मिलेगा पॉइंट, यही मिलेगा ना, एक्स की वैल्यू वन वाई की वैल्यू जीरो। देन एक्स की वैल्यू टू वाई की वैल्यू टू, एक्स की वैल्यू टू वाई की वैल्यू टू, मतलब ये पॉइंट ओवरलैप आ गया। ठीक, आगे एक्स की value minus two minus two ये, और वाई की वैल्यू कितनी है minus six, minus two minus six, इसको बढ़ाएंगे इसको बढ़ाएंगे, मतलब आपको यहाँ कहीं पे पॉइंट मिलने वाला है। ठीक है बच्चों, चलो अब इनको हम ज्वाइन करेंगे और एक क्या बनाएंगे, स्ट्रेट लाइन। चलिए ज्वाइन करते हैं।
तो आप देख पा रहे हैं ये दोनों लाइन जो हैं आपकी एक पॉइंट पर क्या हो रही है, इंटरसेक्ट कर रही हैं। L two, L two line की इक्वेशन क्या लिख देंगे हम, four x minus two y minus four equals to zero. तो आप ग्राफ को देख पा रहे हैं, यहाँ पर जो सॉल्यूशन निकला है वो एक ऐसा सॉल्यूशन है जो दोनों लाइन का इंटरसेक्टिंग रिप्रेजेंट कर रहा है, मतलब लाइंस आर इंटरसेक्टिंग. और किस पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रही है बेटा जी, तो ये पॉइंट आपको प्रॉपर दिख रहा है, एक्स की वैल्यू टू, वाई की वैल्यू टू, तो ये कौन सा पॉइंट बन जाएगा, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। इस टाइप से आपको सॉल्व करना है, पर ग्राफ को हम थोड़ा सा कंप्लीट भी करना सीखेंगे। तो कंप्लीट करना है, इट मीन्स हमको हर एक कोऑर्डिनेट्स की वैल्यू को लिखना है। यहाँ पे कौन सी वैल्यू थी, एक्स की वैल्यू क्या थी बेटा, देखो यहाँ पे माइनस टू और वाई की वैल्यू कितनी थी, माइनस सिक्स। क्लियर। यहाँ पे वैल्यू क्या थी, एक्स की वन, वाई की वैल्यू क्या थी, जीरो। ये तो कॉमन पॉइंट हमने लिख दिया है। ऐसे लाइन टू के लिए, line one, sorry line one, line one, line one के रिप्रेजेंटेशन ये क्या था, एक्स में जीरो, वाई में सिक्स, एक्स में कितना था वन, वाई में कितना था फोर, और ये तो कौन सा पॉइंट है, कॉमन पॉइंट है, तो हमने रिप्रेजेंट कर चुके हैं। अब हमारा ग्राफ पूरा कंप्लीट हुआ, जहां पर आपको दोनों लाइन की इक्वेशन भी लिखनी है, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आ रहा है तो लिखना है, साथ ही साथ अदर्स पॉइंट्स को भी रिप्रेजेंट करना है। तो आई होप आपको ये मेथड अब क्लियर हुई होगी। हमने इसका बेसिक थोड़ा सा नौवीं में पढ़ा था, नाइन्थ क्लास में हमने यहाँ पर एक लाइन को ड्रॉ करना सीखा था, हाँ या ना। टेंथ क्लास में हमारे पास पेयर ऑफ linear इक्वेशन है, मतलब दो लाइन को हम एक ही ग्राफ में रिप्रेजेंट करेंगे। यदि आपने लेसन वन और लेसन टू को नहीं देखा इस चैप्टर का, तो पहले आप उसको देखिए ताकि आपको ये और भी क्लियर हो जाए। इसके बाद हम graphical method के और भी सम करेंगे, बट आप इसको नोट करिए, इसको खुद बना के देखिए। यहाँ पर जो मैंने वैल्यूज़ को पुट किया है, हाँ या ना, इन वैल्यूज़ के अलावा आप कोई दूसरी वैल्यू को रखकर आप देखिएगा, डेफिनेट है आपकी दोनों लाइन भी इसी पॉइंट पर क्या करेंगे, इंटरसेक्ट करेंगी। पॉइंट बदल सकते हैं परंतु उनका सॉल्यूशन इंटरसेक्टिंग पॉइंट कभी नहीं बदलेगा। एक बार आप इसको ट्राई कर सकते हैं। अगले लेसन में हम कुछ और सॉल्व करेंगे। क्लियर है? तब तक के लिए सभी को जय हिंद।